नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ShortNcrisp पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी फाइनेंशियल टिप लेकर आया हूं जिसके बारे में जानकर आप अपने आप को कहने से रोक नहीं पाएंगे कि काश इसके बारे में मुझे पहले पता होता, क्योंकि जाने अनजाने में आपने अपना ना जाने कितना नुकसान ऑलरेडी कर लिया है। दोस्तों, जिस फाइनेंशियल टिप की मैं बात कर रहा हूं वो दरअसल पीपीएफ से रिलेटेड है। पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड। ये बात तो हम भले भांति जानते हैं कि पीपीएफ में ब्याज दरें फिक्स नहीं होती हैं और दिन प्रतिदिन ये ब्याज दरें कम होती जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ये इंडिया में सेविंग का सबसे बेहतरीन ऑप्शन में से एक है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कैसे आप अपने सेम PPF account पर पहले से बहुत अधिक ब्याज पा सकते हैं? दरअसल दोस्तों, इसका एक शॉर्ट शॉर्ट तरीका है। चाहे आप अपने PPF account में मंथली कंट्रीब्यूशन करते हो या फिर एक साथ पूरा डेढ़ लाख रुपए जमा करते हो, दोनों ही सूरत में आपको महीने की एक खास तारीख याद रखनी जरूरी है और यह तारीख है पाँच। दरअसल इस पाँच तारीख का नाता पीपीएफ पर ब्याज की कैलकुलेशन से है। आपको बता दें कि PPF account पर ब्याज दर की कैलकुलेशन महीने के पाँचवें और आखिरी दिन के बीच मौजूद मिनिमम बैलेंस पर की जाती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि पीपीएफ में जमा का पूरा फायदा लिया जाए तो इसमें पाँच तारीख से पहले पैसे जमा कर दें। ऐसा होने पर PPF account में पहले से मौजूद पैसे में नया अमाउंट ऐड हो जाएगा और पाँच तारीख और महीने की आखिरी तारीख के बीच का मिनिमम बैलेंस अमाउंट बढ़ जाएगा, जिससे आपको पूरे महीने का Interest मिल जाएगा। वहीं अगर आप ये पैसा पाँच तारीख के बाद जमा करते हैं तो नए जमा पैसे पर आपको उस महीने का कोई ब्याज नहीं मिलेगा। वो ब्याज का अमाउंट उस महीने का बड़ा मामूली सा हो सकता है, जैसे कि सौ रुपये या दो सौ रुपये भी हो सकता है, लेकिन पंद्रह साल के टेन्योर में ये अमाउंट बढ़कर हज़ारों में या फिर लाखों में भी हो सकता है। इसी को पावर ऑफ कंपाउंडिंग कहते हैं। आइए इसको एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपने अप्रैल में पाँच सौ रुपये के अमाउंट से PPF account खुलवाया है और मंथली इंस्टॉलमेंट के जरिए हर महीने इसमें पाँच सौ रुपये जमा कर रहे हैं। अब मान लीजिए आप मई मंथ की पाँच तारीख से पहले अगला इंस्टॉलमेंट नहीं जमा करते हैं तो मई अंत तक आपका टोटल अमाउंट पाँच सौ रुपये ही गिना जाएगा और ब्याज भी केवल इसी पर मिलेगा। पाँच तारीख के बाद जमा किए अमाउंट को मिलाकर टोटल अमाउंट अगले महीने काउंट होगा। वहीं जून में भी पाँच तारीख के बाद इंस्टॉलमेंट डालने पर उस माह के लिए आपका टोटल अमाउंट हज़ार रुपये ही काउंट होगा और इसी पर ब्याज मिलेगा। वहीं अगर आप हर महीने की पाँच तारीख से पहले इंस्टॉलमेंट जमा करते हैं तो मई महीने में आपका टोटल अमाउंट हज़ार रुपये काउंट होगा और ब्याज भी इसी के आधार पर मिलेगा।
ऐसे ही अगले महीने भी पाँच तारीख से पहले इंस्टॉलमेंट जमा कर देने पर टोटल अमाउंट पूरे महीने का पंद्रह सौ रुपये काउंट होगा, यानी आपको हमेशा पूरा फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप पीपीएफ में साल में केवल एक बार अमाउंट जमा करते हैं तो भी आप अप्रैल मंथ की पाँच तारीख से पहले जमा कर दें। इसकी वजह है कि भारत में वित्त वर्ष अप्रैल से मार्च काउंट होता है और बैंकों और पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम्स के ब्याज के लिए भी साल अप्रैल से मार्च ही काउंट होता है। इसीलिए पूरे साल का पूरा फ़ायदा लेने के लिए सालाना अमाउंट को पीपीएफ में पाँच अप्रैल से पहले जमा कर दें। दोस्तों, क्या इससे पहले आप इसके बारे में जानते थे? मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही Financial Tips & Tricks के लिए जिन पर मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, वीडियो की प्लेलिस्ट का लिंक मैं ऊपर आई बटन में डाल रहा हूँ, आप उन वीडियोस को भी देखकर फ़ायदा उठा सकते हैं। अब जल्द मिलूंगा आपसे ऐसी ही अनोखी hidden Tips & Tricks के साथ। तब तक के लिए सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।